हलो फ्रेंड स्वागत है आपका अपनाई चैनल सुरे वन सी ख्लासेस में आज मैं 2019 के टेनिस टूनामेंट ग्रैंड सिलेम के सभी इंपॉर्टेंट कोस्टन वित्फूल एक्स्प्लानेशन और वीनर का नाम आपके सामने ट्रिक के द्वारा रखने जा रहा हूं और आपको के द्वारा याद करवाना जा रहा हूं ठीक है तो चलते हैं हम लोगनेक्स्ट क्या है इसमें हम लोग देखते हैं पहला है टेनिस ग्रैंड स्लेम 20 हैं सबसे पहले जो खेला जाता है वे देन फ्रेंच ऊपन नेक्स्ट विवल्डन ओपेन एंदेन आफ्टर यूएस ओपेन तो सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया, फ्रेंच, विवल्डन और यूएस इसको हम लोग इस तरह से भी याद रख सकते हैं लेटर, अल्फावेट जो है उसको पहला लेटर भी हम लोग ध्यान में रख सकते हैं जैसे A से ऑस्ट्रेलिया, सबसे पहले A आता है तो A हो जाएगा, उसके बाद F, फिर W और U को उलट देना है क्योंकि U क्या आता है, U, W के पहले आता है ठीक है? नेक्स्ट चलते हैं, इसको आप A, F, W, U भी याद रख सकते हैं सीरीज में नेक्स्ट है, आस्ट्रेलिया ओपेन आस्ट्रेलिया ओपेन जो है 1905 में पहली बार खेली गई थी और यह कहां खेली गई थी? ये औस्ट्रेलिया के मेलबॉन पार्क में खेली गई थी और अभी भी वहीं पर खेली जाती है ठीक है नेक्स्ट है ये कौन से कौन से महीने में खेली जाती है तो ये 14 से 27 जनवरी के बीच खेली जाती है ये जो अभी हाल में खत्म होई है 2019 की वो उसकी एडिसन 107 थी इसकी जो प्रैस मनी है वह 62.5 मिलियन डॉलर है अस्ट्रेलिया की करेंसी डॉलर इसलिए जो प्रैस मनी है जो डॉलर में दी होई है इसके बाद है French Open French Open जो है Clay Outdoor पे खेले जाती है कहने का मतलब मिट्टी Outdoor पे खेले जाती है और Australia Open Heart Coach पे खेले जाती है आप यह ध्यान रखोगे Australia Open Heart Coach पे खेले जाती है French Open Soft Clay, Midty खेले जाती है तो देखते हैं इसके बारे में कुछ डेटेल यह स्टार्ट 1891 में हुई थी इसकी जो संपन हुई है जो एडिशन वो 123 है यह खेली जाती है पेरिस फ्रांस में यह 26 मैं से 9 जूम के बीच में खेली जाती है स्टार्ट होती है 26 मैं को और 9 जूम को संपन्न हो जाती है इसकी प्राइज मनी यूरो में है क्योंकि फ्रेंच की करेंसी यूरो है तो इसकी प्राइज मनी है 42661000 इसे और एक नाम से जानते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं Roland Garros जैसे कि आप इहां इमेज में देख सकते हो नेक्स्ट है Vimalden Vimalden को अमलब Championship के नाम से भी जानते हैं यह सबसे पुरानी टेनिस टूनामेंट है पूरे वर्ड की यह 1877 में स्टार्ट हुई थी यह 1 जुलाई से 14 जुलाई तक खेली जाती है और यह जो है All England Club London में खेली जाती है और एक important question यह निकल के आता है कि यह कहां खेली जाती है तो यह grass पर खेली जाती है इसका जो coat होता है उसके surface जो है grass के होते हैं तो आप याद रखना इस grass का of French Open के ले का ठीक है और बागी तो आपको पता ही होगा tennis outdoor game है इसकी जो addition जो अभी संपन हुई है वो 133 थै Next हम लोग चलते हैं US Open US Open में देखते हैं यह जो है 1881 में start हुई थी इसकी जो addition है अभी वो संपन हुई है 2019 में वो 139 है यह August 26 से September 8 तक खेले जाती है यह जो खेले जाती है New York City US में खेली जाती है और इससे एक important question आपसे यह पूछ दिया जा सकता है कि कौन सा ऐसा grand slam है जो पहले grass पे फिर clay पे और अब hard surface पे खेली जाती है तो इसका जवाब आप दो गई US Open क्योंकि आप यहाँ देखो last man पहले सबसे पहले यह जो US Open है वो 1881 से 1947 तक grass में खेली गई फिर 1975 से 1977 तक clay में खेली गई and then after 1978 से अब तक hard coat पे खेली जा रही है तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि A आपका Australia indicate कर रहा है उसके बाद French उसके बाद Vivalden उसके बाद US Open तो A जो है Australia Open है वो hard coat पे खेली जाती है French clay पे Vivalden grass पे और US फिर से hard coat पे तो आप याद रखना पहला और आखरी जो है hard coat पे आप उसके बाद second clay और third Vivalden grass पे जैसा कि इमेज में आप ये देख सकते हो Vivalden का जो symbol है बीच में green है तो आप वो याद रख सकते हो कि उसका जो surface है coat है वो घास का होगा तो next चलते हम लोग अब हम लोग देखेंगे Australia Open के winner single men's और omens में कौन-कौन है जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हो men's single में नुवाक जोकोभी जो सर्वियास के है ठीक है वो winner रहे हैं और omens single में Naomi Osaka जो कि जपान की है वो winner रही है आप सिप ये figure देखो और मैं जो नाम बता रहा हूँ वो देखो आपको खुदबख खुद याद हो जाएगा आगे मैं ट्रिक भी लाया हूँ ठीक है जो अगले slide में हम लोग देखेंगे complete होने के बाद next है french open french open में main single में है राफेल नडाल और omens single में है एसलेवाटी जो कि Australia की है और राफेल नडाल Spain के है फिर आया Wimaldon Open Wimaldon Open में फिर से main single है नवाक जोकोबीच सर्विया के और Australia Open में भी main single के winner कौन थे नवाक जोकोबीच तो एक हम लोग को याद करने में असानी हो जाएगे कि यह repetition है women single में जो Wimaldon Open के winner है वो है Simona Halet जो की Romania की है नेक्स्ट है US Open US Open में आप फिर से देखो जो French Open के जो winner थे राफेल नडाल तो US Open में भी राफेल नडाल mains में winner है main single में और women single में जो विनर है Vyang का address को जो की Canada की है अब हम लोग कुछ trick के योड़ चलते है जैसे की पहला trick है आपका Australia फ्रेंच, विमल्डन, US Open उमीद करता हूँ अभी तक ये series आपको याद हो गया होगा अगर नहीं याद हुआ तो आप इसे याद रख सकते है अरे फिर wife उसकी है अरे आज से उस्टेलिया फिर से फ्रेंच वा से wife मतलब विमल्डन और उसकी है मतलब US Open ये आप याद रख सकते हैं उसके बाद आया women single का winner को याद करने के लिए आप एक trick मैं छोटा से बनाया हूँ आप ध्यान में रखना इसको ना एस्वरिया से विया करेंगे विया का मतलब साधी होता है ठीक है तो ना एस्वरिया से विया करेंगे करेंगे को इग्नॉर करना sentence को complete करने के लिए करेंगे मैंने add किया है तो ना से बोजाएगा नाओमी उसका एस्वरिया से ए वर्ड लिया गया है से से सीमोना हाले विया से पहला वर्ड वी लेते हैं तो वियांका एड्रिसको ठीक है जो कि वेमन सिंगल की ये सब विनर है तो आप यहाँ पर एक चीज और देख सकते हो अगर आपको सीरीज याद है औस्टेलिया, फ्रेंच, विमेलडन और यूएस मतलब ए, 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 डबलू, यू तो आप पहला अगर पूछा जाएगा कि नुआमी उसाका किस चीज की विनर रही है कौन सी ग्रेंड सेलेम की तो आप आउस्टेलिया मार पाओगे क्योंकि पहला है ठीक है, उसके बाद एस वरिया दूसरे वर्ड में आ रहा है, ना एस वरिया मतलब S वरिया दूसरे पॉइंट पहे है तो French के लिए French भी दूसरे पहे है Vivalden तीसरे पहे है C तीसरा वड़ा आ रहा है, ना S वरिया C तीसरा में आ रहा है, और VIA चौथा में तो US Open भी चौथा में तो आपको याद रखना पढ़ेगा इस टाइप से कि पहला सीरीज का यह अब मैंने यहां ब्रैकेट में डाल दिया है A मतलब ऑस्टेलिया, F मतलब फ्रेंच, W मतलब इमेल डन और UA मतलब यूएस अपेंड ठीक है यह इसके लिए, यह इसके लिए, यह इसके लिए नुवाग जोकोवीच, ठीक है, तो नुवाग जो भी N, R, N, R सिप आप याद रखोगे क्या याद रखोगे, N, R, N, R, N, R तो N, R, N, R, तो पहला सी स्टार्ट है, आपको सीरीज पता है कि ऑस्टेलिया, फिर फ्रेंच, फिर विमल्डन, और फिर यूएस ओपें तो N, R, N, R, N, R, तो N पहला में हो जाएगा, नुवाग जोकोवीच, फिर रफेल नडाल, फिर नुवाग जोकोवीच, फिर रफेल नडाल, और इसके बीच में मैंने ब्रैकेट से इंडिकेट भी कर दिया है, ठीक है, ग्रैंड सिलिम के फर्स्ट अलफा लेटर को, तो य आपका ये ट्रिक है, जोकी असानी से आप इसको याद कर सकते हैं, नुवाग जोकोवीच, रफेल नडाल, नुवाग जोकोवीच, रफेल नडाल, ठीक है फ्रेंड्स, ये उमीद करते हैं, आपको ये ट्रिक के द्वारा नाम याद हो गया हो, और मैंने इमेज के साथ वी 2019 का पूरुस एकल खिताब किसने जीता है option आपके सामने है नवाग जोकवीच, राफेल नडाल, रोजर फेडरर और इन में से कोई नहीं तो आप मुझे comment करके answer जरूर दे और ये बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा ठीक है और हो सके तो आप like करें कमेंट करें और अपने फ्रेंड को सेर करें और ज्यादा से ज्यादा आप लोग सब्सक्राइब करें ठीक है फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ थैंकियो फो वाचिंग